नमस्कार दोस्तों, सभी साथियों का Kuchaman Online Classes के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। पशु परिचर भर्ती जिसको लेकर बहुत सारे साथियों के बारी बारी से कॉल मैसेज आ रहे हैं, कमेंट भी आ रहे हैं और लाइव सेशन के अंदर भी सवाल पूछते रहते हैं कि सर पशु परिचर भर्ती में हमारा ड्रेस कोड क्या रहेगा, सर्दी का मौसम हम क्या पहन के जा सकते हैं और एग्जाम हॉल में हमें साथ में लेकर क्या क्या जाना है दोस्तों। तो उसी को लेकर कंप्लीट जो आरएसएसबी ने यानी कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग ने निर्देश जारी किए हैं, उन एक एक निर्देश पर चर्चा करेंगे। आरएसएसबी ने ड्रेस कोड भी जारी किया है, उस ड्रेस कोड पर भी क्या पहनकर आपको जाना होगा उस पर भी हम चर्चा करेंगे दोस्तों। तो एक बार जो भी साथी जुड़ रहे हैं वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि पशु परिचर भर्ती तो लगभग हमारी अब एग्जाम होने वाले हैं एक दो दिन के अंदर, लेकिन आगामी प्रतियोगी परीक्षाएं जो बड़ी भर्तियां आएगी उनकी आप तैयारी करोगे तो एक सुनहरा प्लेटफॉर्म अगर अभी तक आप नहीं जुड़े तो अब आपको मिल रहा है दोस्तों। चलिए दोस्तों मैं शुरुआत करता हूं और सबसे पहले चलता हूं आपके सामने जो एक एक बिंदु की तरफ मैं चर्चा करूंगा, एक एक बिंदु को बताते हुए आगे बढ़ूंगा दोस्तों। पहला बिंदु है, देखो नोट करना है इस चीज को कि परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से एक घंटे पहले तक ही परीक्षा केंद्र में परीक्षार्थियों को प्रवेश की अनुमति होगी, अर्थात परीक्षा केंद्र का प्रवेश द्वार ठीक एक घंटे पूर्व बंद हो जाएगा, इसके पश्चात किसी भी प्रकार से प्रवेश नहीं दिया जाएगा। आपका अगर परीक्षा नौ बजे से शुरू होगी ना, नौ बजे से, तो आपका जो गेट है ना, दरवाजा, स्कूल का दरवाजा, कॉलेज का दरवाजा, वो कितनी बजे, वो सही सही आठ बजे बंद हो जाएगा, आठ बजे बंद हो जाएगा। अब देखिए दूसरा निर्देश इसी से जुड़ा हुआ है, इसको भी थोड़ा आप ध्यान से देख लेना। परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से दो घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र पर उपस्थित हो जावे ताकि फ्रीसिंग, बायोमेट्रिक्स, फेस रिकॉग्नाइजेशन द्वारा तलाशी और पहचान कार्य पूर्ण हो सके। देरी पर तलाशी में समय लगने के कारण परीक्षा में शामिल होने से वंचित हो सकते हैं। इसके लिए परीक्षार्थी स्वयं उत्तरदायी होंगे। आप बाद में बोलोगे कि सर मैं तो आ सात बज के पचपन मिनट पे सेंटर पे आ गया था, लेकिन आप मेरा एडमिशन नहीं हुआ। तो पहले ही यहां पर बोर्ड ने अच्छी तरह निर्देश जारी कर दिया है कि आप दो ढाई घंटे पहले आ जाओ, तो तय समय पर जो भी आपका जांच कार्य वहां पर होगा, एडमिट कार्ड से मिलान होगा, आपके जो डॉक्यूमेंट आपके पास है उनको देखा जाएगा, तो वो कार्य सत्यापन का कार्य है ना, वो समय पर हो सके।
किसी भी कारणवश अगर आप सात बजकर पचपन मिनट यानी आठ बजे आपका गेट बंद होगा और अगर आप सात पचपन पर आए और फिर आपका जो जांच कार्य चला उसके अंदर आठ मिनट लग गए तो आठ बज जाएंगे, आठ से ऊपर हो जाएंगे, वैसी स्थिति में आपको एग्जाम सेंटर में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। तो पहली दो बातें, जिनका नौ बजे से पेपर है ना, वो सात बजे तक यानी दो घंटे पहले तक ही अपने एग्जाम सेंटर पर जरूर पहुंच जाना दोस्तों। अगले निर्देशों को ध्यान से देख लेना। अगला निर्देश काफी इंपॉर्टेंट निर्देश है, थोड़ा ध्यान से देखना इसको। परीक्षा के दिन परीक्षा केंद्र पर निम्न सामग्री लानी है, क्या क्या लेकर आना है देख लेना। यहां से ड्रेस कोड अंत में बता दूंगा मैं आपको। ई प्रवेश पत्र क्यूआर कोड के साथ, जो प्रवेश पत्र है उस पर क्यूआर कोड बना हुआ है। एक बार आप जब भी प्रवेश पत्र निकाल रहे हैं तो क्यूआर कोड जरूर चेक कर लेना। कई बार क्या होता है सर्वर की मिस्टेक से क्यूआर कोड नहीं छप कर आता है, तो आप आराम से देख ले, ऊपर की तरफ क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा। अब देखिए, उपस्थिति पत्रक पर चिपकाने हेतु 2.5 सेमी इंटू 2.5 सेमी साइज का स्वयं का स्पष्ट नवीनतम रंगीन मूल फ्रंट फोटो लेकर आनी है। जो नई फोटो होनी चाहिए, बिल्कुल नई फोटो, यह नहीं कि आप पुरानी फोटो लेकर आ रहे हो, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। साइज क्या रहेगी, 2.5 इंटू 2.5 सेंटीमीटर की, समझ गए, इस साइज की होनी चाहिए दोस्तों। देखिए, एक माह से अधिक ये पुराना नहीं होना चाहिए। नीले रंग की स्याही का पारदर्शी बॉल पेन होना चाहिए। जो पेन आप लेकर जा रहे हो, जैसे ये मेरे पास एक पेन है, ये है, इसके अंदर जो निपिल है वो नहीं दिखाई दे रही है मेरे को, तो ये पेन नहीं चलेगा। पारदर्शी पेन होना चाहिए, अंदर जो निपिल है वो दिखाई देनी चाहिए, समझ गए। पहचान हेतु एक फोटोयुक्त पहचान प्रमाण पत्र, आधार कार्ड से पहचान सुनिश्चित की जाएगी। यानी कि मुख्य रूप से आधार कार्ड तो आपको लेकर ही जाना है, इसके अलावा भी आधार कार्ड में जन्मतिथि का अंकन होना चाहिए। विशेष परिस्थिति में PAN card, passport, driving licence, मतदाता पहचान पत्र में से कोई एक से मिलान किया जाएगा। अगर जो आपका जांच कर रहा है उसको ऐसा लगा कि ये तो डम्बी हो सकता है कैंडिडेट, तो आपका अन्य पहचान पत्र है उससे भी आपको चेक किया जा सकता है। तो आज से मेरे कहने के अनुसार देखो, आधार कार्ड तो आप लेकर जा रहे हो, आधार कार्ड के साथ साथ एक प्लस में एक अन्य भी लेकर चला, जिनमें से आप PAN card, passport, driving licence या मतदाता पहचान पत्र हो सकता है। अब एक चीज इंपॉर्टेंट कर लेना, बहुत सारे साथी क्या करते हैं कि जो पहचान पत्र होता है उसकी फोटोकॉपी लेकर चले जाते हैं, अमान्य रह जाओगे। कैसे? पहचान पत्र की छाया प्रति मान्य नहीं है। पहचान पत्र के आधार पर पहचान सुनिश्चित हो जाने पर गहन तलाशी के उपरांत निर्धारित ड्रेस कोड में आने पर ही परीक्षार्थियों को केंद्र में प्रवेश है वो दिया जाएगा दोस्तों, समझ गए। अगला बिंदु है, परीक्षा केंद्र के परिसर में नीली स्याही के पारदर्शी बॉल पेन के अलावा अन्य किसी प्रकार का पेन, फर्श, बैग, मोबाइल फोन, ब्लूटूथ, किसी भी प्रकार की घड़ी, कैलकुलेटर, लॉग टेबल, पेजर, संचार के कोई भी उपकरण, किसी भी प्रकार का अस्त्र शस्त्र, whitener, slide rule, geometry box और कोई भी पाठ्य सामग्री, नोट इत्यादि लाने की अनुमति नहीं होगी। आप पेन लेकर जा सकते हो, अपनी आईडी साथ में लेकर अंदर घुस सकते हो, लेकिन अन्य कोई भी सामग्री कि सर मैं तो यहां हाथ में कड़ा पहनता हूं, ये तो मेरे घर वालों ने किसी देवता से या देवी का मान्यता पर है, वो नहीं चलेगा, वो बाहर निकालना पड़ेगा। अंगूठी है तो भी बाहर निकालनी पड़ेगी, कुछ नहीं चलेगा, गले में भी कुछ नहीं चलेगा दोस्तों, समझ गए। ये हो गए। अब इसके आगे देखिए, परीक्षार्थियों के विस्तृत अनुदेश ड्रेस कोड है, इसको मैं आगे आपको विस्तृत बताऊंगा जो हमारी वेबसाइट है उसके आधार पर। ये दिशा निर्देश है जो आरएसएसबी ने जारी किए हैं कि 1 नवंबर से 28 से 29 फरवरी की अवधि में क्या पहनकर आप आ सकते हो, इनके बारे में मैं आगे यहां पर चर्चा करूंगा। आगे देखिए, प्रश्न पत्र में प्रत्येक प्रश्न में 5 विकल्प दिए गए हैं, जिनमें प्रथम पांच चार विकल्पों में से उत्तर के लिए समुचित विकल्प चयन कर भरना होगा तथा प्रश्न का उत्तर न देने के लिए विकल्प ई का चयन कर भरना आवश्यक है। सभी प्रश्नों में कोई एक विकल्प चयन कर लिया भर लिया गया है, यह सुनिश्चित करने के लिए 10 मिनट का अतिरिक्त समय भी आपको दिया जाएगा दोस्तों। 10% से अधिक प्रश्नों में कोई एक विकल्प चयन नहीं कर भरने पर उसे परीक्षा के लिए अयोग्य किया जाएगा। कहने का मतलब या तो चारों विकल्प भरो, और अगर चारों यानी आपको प्रश्न नहीं आ रहा है, गलत उत्तर आपको देना नहीं है, तो आप पांचवां विकल्प भर दो। 10% से अधिक प्रश्न अगर आप बिना विकल्प भरे छोड़ के आते हैं तो आप अयोग्य हो जाएंगे दोस्तों, समझ गए। अब ड्रेस कोड की ओर चलता हूं मैं, ड्रेस कोड बता दूं आपको कि ड्रेस कोड आपके क्या रहने वाला है। तो देखिए ड्रेस कोड की जो मैं यहां पे बात कर रहा हूं ये इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए यहां पे सूट, यहां पे देखिए suit, tie, muffler, jacket, coat, jerkin, blazer, shawl आदि पहनकर नहीं आना है। परीक्षार्थी शर्ट बिना जेब वाली गर्म जर्सी शर्ट पहन सकते हैं। अगर आप ऊपर जर्सी यानी स्वेटर पहनकर जा रहे हैं तो उसके जेब नहीं होनी चाहिए। जर्सी या स्वेटर जिनमें बड़े बटन नहीं लगे हुए हो, कोई भी किसी भी प्रकार का बटन भी उसमें नहीं होना चाहिए, पहन कर आवे। शर्ट में किसी तरह का बेज आदि नहीं लगा हो, या ऐसे कपड़े जिनमें आपत्तिजनक सामग्री आदि छुपाए जाने की संभावना हो पहनकर नहीं आवे। महिलाएं अपने बालों में रबर बैंड या साधारण किस्म की हेयर पिन लगाकर आ सकती है। महिलाएं ये नहीं कि जो अलग अलग प्रकार के आती है बालों को एक जगह रखने के लिए, वो नहीं, रबर बैंड आते हैं नॉर्मल, या जो प्लास्टिक का रबर आता है वो आप यूज कीजिए अपने बालों के लिए, वो लगाकर आइए और उससे आप आराम एग्जाम देने जाएंगे तो आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहेगी। परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र में तलाशी के समय अपना कोट, स्वेटर, जर्सी उतार कर सिर से स्कार्फ आदि हटाकर तलाशी देनी होगी एवं हवाई चप्पल व स्लीपर पहनकर आए। अगर आप जूते पहनकर जाते हैं तो उनको परीक्षा के अंदर से बाहर उतरवा दिया जाएगा। अगर वहां से गुम होते हैं तो आपकी जिम्मेदारी रहेगी। तो इसमें अच्छा रहेगा कि आप जूते भी पहनकर जाएं, क्योंकि आप बैग लेकर जाओगे उसको कहीं रखोगे तो उस बैग में जूते रख दें और स्लीपर साथ रखिए, स्लीपर पहनकर आप एग्जाम देने जाएं, क्योंकि सर्दी का मौसम है, नंगे पे अगर आप वहां पे घूमोगे तो जुकाम होने का डर रहेगा। परीक्षार्थियों को पूरी आस्तीन का कुर्ता, शर्ट, ब्लाउज आदि पहनकर आने की अनुमति होगी। आप जो है देखो, एक तो होता है हाफ बाजू यहां तक का, एक होता है फुल बाजू जैसे मैंने पहन रखा है, तो इस प्रकार का शर्ट है या महिलाएं ब्लाउज है वो पहनकर जा सकती है। वेशभूषा में बड़ा बटन, किसी भी प्रकार के ब्रोंच यानी जड़ाऊ पिन, बेज या फूल आदि लगाकर आने की अनुमति नहीं होगी। आगे देखिए इसके अंदर चौथा बिंदु क्या कह रहा है ये भी देख लेते हैं। परीक्षार्थी लाख या कांच की पतली चूड़ियों के अलावा किसी भी प्रकार के जेवरात या अन्य प्रकार की चूड़ियां, कान की बाली, अंगूठी, ब्रासलेट पहनकर ना आए। आप यानी महिला परीक्षार्थी है, या तो लाख की या कांच की चूड़ियां हैं वो पहनकर आ सकते हैं, इसके अलावा वो कुछ पहनकर ना आए। परीक्षार्थी परीक्षा केंद्र में किसी भी प्रकार की घड़ी, धूप का चश्मा, बेल्ट, हैंडबैग, हेयरपिन, गंडा, ताबीज, कैप, हेट, स्पार्क, स्टोल, सोल, मफलर आदि पहनकर शामिल नहीं होंगे। सैंडल, जूते, मोजे सभी छोटे टकने तक ही पहनकर आनी होगी। छोटा टकना जो हमारा पैर होता है ना इस प्रकार से, तो यहां पे टकना होता है, यहां तक ही जो जुराब चलते हैं छोटे वाले जुराब वो पहनकर आएंगे। यदि किसी वस्तु को पहनकर आने में या ड्रेस कोड में शामिल होने के संबंध में निश्चय, संदेह या विवाद हो तो इस संबंध में केंद्र पर परीक्षा से जुड़े हुए अधिकारी का निर्णय ही मान्य होगा। आपका कोई भी निर्णय वहां पर मान्य नहीं होगा, आप परीक्षा से वंचित किए जा सकते हैं। तो ये मुख्य ड्रेस कोड के बिंदु है और जो हमारा टेलीग्राम है वहां पर इनकी मैं आपको पीडीएफ भी भेज रहा हूं, तो आप वहां से इसको देख सकते हैं कि ड्रेस कोड क्या रहेगा। जो पीडीएफ रहेगी उसमें बिंदु नंबर छह में ये कंप्लीट ड्रेस कोड बताए गए हैं, देख लेना। जो बिंदु नंबर छह है जिसमें देखो ड्रेस कोड के नाम से ये बना हुआ है सात नंबर पेज पे, जो पीडीएफ भेजूंगा उसमें सात नंबर पेज पे रहेगा ये, वहां से आप आराम से, ये आपके गर्मियों के और इसके नीचे आपके सर्दियों के है जो दिए गए हैं दोस्तों। तो यहां से एक एक बिंदु समझ में आ गया होगा अब अगर आपके दिमाग में कोई भी डाउट बचा है तो आप कमेंट करिएगा, अभी दो दिन बाकी है, उसको लेकर भी मैं वीडियो बनाकर आपके सामने जुड़ जाऊंगा दोस्तों। इसके अलावा देखिए, अंतिम समय में पशु परिचर भर्ती का अपना स्कोर बेस्ट से बेस्ट करना है, क्योंकि अब समय थ्योरी नहीं पढ़नी है, या तो क्वेश्चन पढ़ो या एक दो चार पांच टेस्ट दे लो। तो अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं तो Kuchaman Online Classes ऐप पर दस टेस्ट अवेलेबल है, आज ही जाकर ज्वाइन करें। आज इतना समय हमारे पास है कि हम दो या तीन टेस्ट दे सकते हैं, कल दो तीन दे सकते हैं, परसों दो तीन दे सकते हैं, ये दस टेस्ट आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। शायद आशा करता हूं कि परीक्षा केंद्र और परीक्षा केंद्र से जुड़ी हुई जो जानकारियां थी वो आपके सामने मैंने पूर्णतः रख दी है। सभी साथियों को धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट सेशन के अंदर। जय हिंद, जय भारत।